आज के वीडियो में अपसारी विकास अर्थात Divergent Evolution और अभिसारी विकास अर्थात convergent Evolution को चित्र और उदाहरण सहित समझाएंगे। सबसे पहले अपसारी विकास को समझा देते हैं। देखिए, एक ही पूर्वज से विभिन्न जातियों के विकास को अपसारी विकास कहा जाता है। पूर्वज एक है और उस एक पूर्वज से विभिन्न प्रकार की जो जातियों का विकास होता है उसे ही अपसारी विकास या Divergent Evolution कहते हैं। कहने का मतलब यह है कि एक पूर्वज जाति से विभिन्न जातियों का जो विकास है उसे ही विकासीय अपसरण कहा जाता है या अपसारी विकास कहा जाता है। जैसे गिलहरी व प्राइमेट्स वृक्षवासी। दूसरा उदाहरण लिया जाए तो घोड़ा व मृगधावी प्राणी। अगर तीसरा उदाहरण देखा जाए तो व्हेल, समुद्री गाय आदि जल में तैरने वाले जो जलीय प्राणी होते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि एक ही पूर्वज से विभिन्न जातियों का विकास ही अपसारी विकास कहलाता है, जबकि अभिसारी विकास में क्या है कि समान पर्यावरण में रहने के कारण भिन्न वर्गों के जीवों में समान लक्षणों के विकास को अभिसारी विकास कहा जाता है। समान पर्यावरण है और उस समान पर्यावरण में भिन्न वर्गों के जो जीव हैं उन जीवों में समान लक्षणों का जो विकास हो रहा है उसे ही अभिसारी विकास कहा जाता है या विकासी अभिसरण कहते हैं। पर्यावरण एक जैसा है और अलग-अलग वर्गों के जीव हैं तो उनमें समान लक्षणों का अगर विकास हो रहा है तो उसे ही क्या कहा जाता है, अभिसारी विकास कहा जाता है। जैसे कीटों, उड़ने वाले रेप्टाइल्स, पक्षियों और उड़ने वाले स्तनधारियों में पंखों का विकास हुआ है। अगर दूसरा उदाहरण देखा जाए तो कार्टिलेजी व अस्थिल मछली, डॉल्फिन और पोर्पोइसिस आदि जल में रहते हैं। इनका शरीर धारा रेखित होता है तथा और इन पर पृष्ठ पंख, पुच्छ पंख तथा युग्मित पंख पाए जाते हैं। कहने का मतलब ये है कि समान पर्यावरण में रहने के कारण भिन्न वर्गों के जीवों में समान लक्षणों का विकास ही अभिसारी विकास कहलाता है।